सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ न्यायाधीश विदर्भ से ताल्लुक रखने वाले भूषण गवई और न्यायमूर्ति दीपांकर दत्ता ने न्यूयॉर्क में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक विवाद समाधान नेटवर्क यानी जेडीआरएन सम्मेलन में भाग लिया। इस सम्मेलन में गवई भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व कर रहे हैं। सम्मेलन को संबोधित करते हुए गवई ने भारत की प्रभावी न्याय व्यवस्था को दुनिया के सामने पेश किया।
अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक विवाद समाधान नेटवर्क सम्मेलन का उद्घाटन 18 मई 2023 को किया गया। 8 व 19 मई को आयोजित उद्घाटन सत्र में भूषण गवई ने संबोधित किया। इस सम्मेलन में Bharat, America, Australia, Canada, Germany, Malaysia, Philippines, Singapore, England और वेल्स, आयरलैंड आदि देशों के प्रतिनिधियों ने भाग लिया। भूषण गवई ने अपने संबोधन में अंतर्राष्ट्रीय न्यायिक प्रतिनिधियों के सामने भारतीय न्यायपालिका की संरचना और न्याय प्रशासन के लिए लागू की जा रही विभिन्न प्रभावी पहलुओं का परिचय दिया। भारतीय पंचायत संस्कृति में मध्यस्थता और समझौते का बहुत महत्वपूर्ण स्थान है। इस संस्कृति में किसी भी विवाद को सौहार्दपूर्ण समाधान को प्राथमिकता दी जाती है। भूषण गवई ने व्यापक मार्गदर्शन करते हुए राष्ट्रपति महात्मा गांधी ने देश में विवादों के अदालत से बाहर समाधान की अवधारणा को स्थापित करने में अमूल्य योगदान दिया है, इस पर केंद्र किया। साथ ही सुप्रीम कोर्ट से लेकर निचली अदालतों तक देश के कानूनी सेवा प्राधिकरण जरूरतमंद पक्षों को उचित न्याय दिलाने के लिए सराहनीय काम कर रहे हैं। विविध सेवा प्राधिकरणों के माध्यम से क्रियान्वित की जा रही लोक अदालत की पहल ऐतिहासिक होती जा रही है, इस बारे में भी जानकारी दी गई। INBCN news के लिए राजकुमार मोड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।